Students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 11, ठीक है, सामाजिक विज्ञान की है बेटा, पार्ट 2 है इतिहास का, 8th class की है। ओके, 2 तारीख की है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी का पूर्व में आगमन किस तरीके से हुआ उसके बारे में पढ़ेंगे। मुगल बादशाहों में औरंगजेब आखिरी शक्तिशाली बादशाह थे। 1707 में उनकी मृत्यु के बाद बहुत सारे सूबेदारों ने अपने क्षेत्रीय रियासतें कायम कर ली। फिर सबने क्या करी, अलग अलग अपनी अपनी रियासतें जो सूबेदार बनाते थे वो उन उन्होंने अपनी अपनी रियासत बना ली। इधर 18वीं सदी के उत्तरार्ध तक राजनीतिक क्षितिज पर अंग्रेजों के रूप में एक नई ताकत उभरने लगी थी। एक छोटी व्यापारिक कंपनी के रूप में भारत आकर धीरे धीरे वे इस देश के नीति निर्धारक बन बैठे। तो जैसे जैसे बेटा इनका शासनकाल खत्म होता जा रहा था, वहीं दूसरी तरफ क्या हो रहा था, जो अंग्रेज थे वे 18वीं सदी में उत्तरार्ध में, ठीक है, राजनीतिक क्षितिज पर अंग्रेजों के रूप में एक नई ताकत उभरने लगी थी, वो राजनीति में आने लगी थी इधर, ठीक है। एक छोटी व्यापारिक कंपनी के रूप में भारत आकर उन्होंने क्या किया, धीरे धीरे इस देश की नीति निर्धारक बन बैठे थे वो, मतलब सब कुछ क्या होगा, कैसे होगा, कितना खर्च, ये सारा पूरा नीति निर्देशक बन गए थे वो इस देश के। यह कैसे संभव हुआ, आइए देखते हैं। 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम से पूरब में व्यापार का चार्टर, यानी कि चार्टर मतलब क्या होता है, इजाज़तनामा, ठीक है, हासिल किया था। 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी थी बेटा जो आई थी, उसने इंग्लैंड की महारानी थी एलिजाबेथ प्रथम, ठीक है, वहाँ ऐसे नाम रखे जाते हैं, उनसे पूर्व में मतलब कि जो भारत था, मतलब जैसे मान लो ये इलाका है, तो इस तरीके से क्या होता है, ये पूरब, ये पश्चिम, ये पूरब, ये पश्चिम, ये उत्तर, ये दक्षिण। तो पूरब हिस्से में क्या किया, व्यापार का चार्टर मांग लिया, मतलब कि वो व्यापार कर सकते हैं, उनसे इजाज़त मांग ली, ठीक है। तो और वो हिस्सा किससे मिलता था, वो भारत से मिलता था उनका, ठीक है। तो इसके अनुसार कंपनी को पूर्व में व्यापार का एकाधिकार मिल गया, यानी इंग्लैंड की कोई और कंपनी इस इलाके में ईस्ट इंडिया कंपनी से होड़ नहीं कर सकती थी, क्योंकि वही वो वहाँ पे व्यापार कर पाते थे और नहीं कर पाते थे, क्योंकि और कोई इतनी इजाज़त थी नहीं। इसके द्वारा कंपनी समुद्र पार जाकर नए इलाकों को खंगाल सकती थी। तो उन्होंने क्या किया, जो ये मतलब कि मान लो ये पूरब का हिस्सा था उसका इंग्लैंड का, तो उसके इधर जितने भी मतलब कि और अन्य देश थे उनमें उन्होंने क्या किया, समुद्र के सहारे, समुद्र था बेटा यहाँ पर, तो समुद्र के सहारे दूसरे देशों में जाकर वहाँ से व्यापार करना शुरू कर दिया। इलाके खंगालने लगी कहाँ का व्यापार हो सकता है। वहाँ से सस्ती कीमत पर चीज़ें खरीद कर उन्हें यूरोप में ऊंची कीमत पर बेच बेचकर मुनाफा कमा सकती थी वो, ठीक है। वहाँ से लेकर आती सस्ते दामों में और अपने देश में क्या करती थी, पूर्वी हिस्से में उचित ऊँचे दामों पर बेचती थी, ठीक है।
लेकिन यह शाही दस्तावेज दूसरी यूरोपीय ताकतों फ्रांस, डच, पुर्तगाल को पूर्व के बाजारों में बाजारों में आने से नहीं रोक सकता था। लेकिन जो ये दस्तावेज था ये इसने असर तो डाला लेकिन पूरे तरीके से नहीं डाल पाए, क्योंकि यूरोप की जो ताकतें थी, फ्रांस थे, डच थे, पुर्तगाल थे, उन पर इसका कोई अब प्रभाव नहीं पड़ा, वो उनको आने से नहीं रोक सकी। जब तक इंग्लैंड के जहाज अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप का चक्कर लगाकर हिंद महासागर पार कर भारत पहुंचते, तब तक पुर्तगालियों ने गोवा में अपना ठिकाना बना लिया। तो जैसे ये करते थे बेटा, इंग्लैंड के जहाज यहाँ पर आते थे, इतने में पुर्तगाल के क्या हुए, भारत आ जाते थे, गोवा के हिस्से, गोवा के रास्ते से आ गए, ठीक है। वो पूर्व के से आ रहे थे, गोरा गोवा के रास्ते से आना उनके लिए और आसान हो गया था। जब तक वो एक चक्कर लगाते, वो जब तक क्या करते, उन्होंने अपना पूरा गोवा में ठिकाना बना लिया था। यूरोप के बाज़ारों में भारत के बने सूती कपड़े, रेशम के अलावा काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी की भी ज़बरदस्त मांग थी। तो यूरोप के जो बाज़ार थे बेटा, वहाँ पर भारत में जो वस्तुएं बनती थी, सूती कपड़े हो गए, रेशम के अलावा काली मिर्च हो गई, लौंग, ये सारे फेमस थे बेटा, ठीक है। मसाले जो भी हैं केरल साइड मिलते हैं ये सारे मसाले, दालचीनी, इन सब की ज़बरदस्त मांग हो गई थी, मतलब कि बहुत ज़्यादा मांग बढ़ गई थी, डिमांड। सभी यूरोपीय कंपनियों के बीच बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण, यूरोपीय कंपनी मतलब बेटा विदेशी कंपनियां जो थी, उनके कारण भारत में इन वस्तुओं की कीमत बढ़ने लगी, क्योंकि वो क्या करते, भारत से वो सस्ते दामों पर ले जाते, जिससे यहाँ कमी होने लगी। इसके कारण क्या हो गया, इनका कीमत बढ़ने लगी भारत में, जिससे फिर क्या हुआ, धीरे धीरे उनका मुनाफा घटने लगा। बाजारों पर कब्जा करने की इस होड़ ने कंपनियों के बीच लड़ाइयाँ शुरू करवा दी। धीरे धीरे इन लड़ाइयों की वजह से उन्होंने अपने आप को सुरक्षित करने के लिए बस्तियों की किलेबंदी करनी शुरू कर दी। मतलब उन्होंने फिर अपने हिस्से डिसाइड कर लिए, इतना हिस्सा उनका, इतना हिस्सा उसका, ठीक है। इस कारण उनका टकराव स्थानीय शासकों से भी होने लगा कि कोई स्थानीय शासक किसी दूसरे के पास नहीं जाएगा इस तरीके से, तो उनमें टकराव होने लगा, जो राज्य का मुनाफा खोने के कारण इन व्यापारी कंपनियों से पहले ही दुखी थे। तो राज्य का तो बेटा सारी क्या करती थी, सस्ते दामों पर विदेशों में ले जाती थी, तो इसलिए वो दुखी थे उस राज्य के जो भी शासक थे, तो वो और भी ज़्यादा दुखी हो गए इनके इस किलेबंदी करने से कि इतने हिस्से के यहाँ, इतने हिस्से के यहाँ पर खरीदेंगे या बेचेंगे, ठीक है। अब ये हुआ कैसे, उदाहरण के तौर पर बंगाल के सूबे को देखते हैं, जो वो नाराज़ थे, तो ये मतलब विरोध कैसे शुरू हुआ। सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में हुगली नदी के किनारे पहली इंग्लिश फैक्ट्री शुरू हुई, जहां निर्यात होने वाली चीज़ों को जमा किया जाता था। तो फिर ईस्ट इंडिया कंपनी हुगली नदी के किनारे पर शुरू हुई सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में, ठीक है। जैसे जैसे व्यापार फैला, कंपनी ने सौदागरों, व्यापारों को फैक्ट्री के आसपास बसने के लिए प्रेरित किया। जो भी व्यापार व्यापारी थे उनको अपने आसपास कंपनी के बसने के लिए बोल दिया ताकि उनका व्यापार अच्छे से चल चल सके। सोलह सौ छियानवे तक आते आते कंपनी ने इस आबादी के चारों तरफ एक किला बनाना शुरू कर दिया और सोलह सौ अट्ठानवे में मुगल अफसरों को रिश्वत देकर तीन गांवों की जमींदारी भी खरीद ली। तो उनसे फिर वो ज़मीनें खरीदने लगे, अपना वो बढ़ाने लगे एरिया, जिसमें एक गांव कालीकत्ता था, ठीक है, कालीकाता, जो बाद में कलकत्ता बना, फिर अब उसे कोलकाता बोला जाता है, ठीक है।
तो ये इनमें से एक गांव ये भी था। कंपनी के मुगल बादशाह औरंगजेब ने फरमान प्राप्त कर लिया था। जो कंपनी का मुगल बादशाह था औरंगजेब, कंपनी का जो बेटा मतलब कि कह लो हिस्सेदार था, मालिक था, उसने क्या किया, मुगल बादशाह औरंगजेब से फरमान प्राप्त कर लिया था, जिसके अनुसार वो क्या कर सकती थी कंपनी, बिना शुल्क चुकाए, क्योंकि क्या करते थे ये बेटा शासक, वो कर लेते थे सबसे, तो बिना शुल्क चुकाए व्यापार कर सकती थी वो कंपनी। अब हालांकि यह अधिकार सिर्फ कंपनी को मिला था, ना कि कंपनी के लिए अफसरों, कंपनी के अफसरों के निजी व्यापार के लिए। तो कंपनी के जो अफसर थे वो अपना निजी व्यापार भी करते थे, तो उसके लिए वो शुल्क चुकाने से उन्होंने भी मना कर दिया, लेकिन उन्होंने भी शुल्क चुकाने से इनकार कर दिया, जिससे बंगाल में राजस्व वसूली बहुत कम होती गई। तो जिससे वहाँ के शासक थे उनका जो कर चुका वसूली करते थे वो बहुत कम होने लगी, जिससे क्या हुआ बेटा, उनको दूसरों को वेतन देना या उनका जो काम काज थे उनमें कमी आने लगी। नतीजा ये हुआ कि बंगाल के नवाब मुर्शिद कली खां ने इसका विरोध करना शुरू किया फिर कि हम ऐसे कर चुकाना पड़ेगा सभी को, ठीक है। अब इसके क्वेश्चन आंसर करते बेटा। फर्स्ट देखो, ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार के एकाधिकार चार्टर से क्या फ़ायदा मिला? तो क्या फ़ायदा मिला था देखो बेटा, हमने यहाँ पढ़ा, आप ये सारा लिखोगे ताकि क्वेश्चन समझ में आए। 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम से पूर्व में व्यापार का चार्टर हासिल किया था। यहाँ से लेकर इसके अनुसार ये सारा यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। और इसके द्वारा कंपनी समुद्र पार जाकर इन नए इलाकों को खंगाल सकती है और वहाँ से सस्ती कीमत पर चीज़ें खरीदकर यूरोप में उचित दामों पर मुनाफा कमा सकती है। यहाँ तक लिखोगे आप, इसमें बड़ा है बेटा थोड़ा, लेकिन आप बड़ी क्लास में भी आ गए हो तो बड़ा करना पड़ेगा, ठीक है। अगर क्वेश्चन को अच्छे से समझना है, नहीं तो बेटा आप इसमें से आधा अधूरा भी लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा कि यूरोपीय यूरोपीय व्यापारी भारत की किन वस्तुओं को यूरोप में ले जाकर बेचना चाहते थे और धीरे धीरे उनका मुनाफा कम क्यों होने लगा? तो बेटा देखो क्यों बेचना चाहते थे वो धीरे धीरे और कम क्यों होने लगा? तो देखो यहाँ से लिखो, यूरोप के बाज़ारों में भारत के बने बारीक सूती कपड़े, रेशम के अलावा काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी, इन सब की ज़बरदस्त मांग थी, जिसके कारण वो इनको ले जाना चाहते थे। और सभी यूरोपीय कंपनियों के बीच बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण भारत में इन वस्तुओं की कीमत बढ़ने लगी और फिर इस वजह से क्या हुआ, उनका मुनाफा घटने लगा व्यापारियों का जो यहाँ से लेकर जाते थे कीमत बढ़ने से। ये दूसरे का आंसर लिख दोगे, ठीक है। अब बेटा थर्ड क्वेश्चन क्या है आपका कि बंगाल के नवाबों ने ईस्ट इंडिया कंपनी का विरोध क्यों शुरू किया? तो देखो यहाँ से लिखोगे बेटा इसको आप सारा समझने के लिए। कंपनी ने मुगल बादशाह औरंगजेब से फरमान प्राप्त कर लिया था, जिसके अनुसार कंपनी बिना शुल्क चुकाए व्यापार कर सकती थी, लेकिन यह अधिकार कंपनी को मिला था, पर उसके जो अफसर थे उन्होंने निजी व्यापार के लिए भी इसका इस्तेमाल किया, जिसकी वजह से क्या हुआ, राजस्व में कमी आ गई और इसकी वजह से बंगाल के नवाब ने इसका विरोध किया। यहाँ तक लिख दोगे आप थर्ड का आंसर, ठीक है। अब बेटा फोर्थ है, किसी भी क्षेत्र के एकाधिकार किस प्रकार आपके जीवन को प्रभावित कर सकता है, आपके जीवन में किसी एक उदाहरण द्वारा इसको विस्तारपूर्वक लिखिए। तो बेटा मैं एक आपको उदाहरण दे रही हूँ, आप अपने तरीके से भी इसको लिख सकते हो। तो देखो यदि किसी देश में किसी एक विशेष वर्ग को पढ़ने का अधिकार हो तो उस देश के समाज के आधे से ज़्यादा वर्ग अनपढ़ रह जाएंगे, जिसके कारण उस देश का विकास बाकी सभी देशों की अपेक्षा बहुत कम होगा और ये सभी व्यक्ति अपना विकास भी नहीं कर पाएंगे। पढ़ा लिखा वर्ग तो तरक्की करके आगे बढ़ जाएगा, लेकिन अनपढ़ वर्ग के लिए अपनी आजीविका चलाना भी बहुत मुश्किल हो जाएगा। इस प्रकार किसी भी क्षेत्र के में एकाधिकार होने से एकाधिकार हमारे जीवन को प्रभावित कर सकता है। ठीक है, आप अपने तरीके से कोई भी उदाहरण ले सकते हो। ठीक है, तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गई होगी, फिर भी नहीं आई तो दोबारा देखना बेटा, और अगर आई आ गई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करना। इस वीडियो में इतने ही, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.